पूरे देश में चारसो इनकोतर डिस्ट्रिक में 69,000 परियवारों के साथ 143 ब्राचों के साथ संसकार इस टोप प्रायरिटी 60% संसकार शिखने के लिए देते हैं बैलेस 30% सेवा के लिए 10% मेंबर्स को मिलना करना पाचित करने का इसाम कार्यकरम करते रहते हैं आज विवेकन की जन्म जयनती है और इसी दिन 1963 में हमने डिसेड किया है भारत्य वेस्ट्रिक की स्थापना करना इसलिए हम विवेकन के आदर्शों पर चलते हैं उनके बतायों रस्तों शिक्षा पर हम देश की बविश बनाने के लिए बच्चों को साथ लेकर करते हैं आपकी संगेटना से जूडने के लिए लोगों क्या संदेश जिरा चाहोगे हैं अच्छे नागरी की देश में पैदा होए अच्छे शंसकारिक बच्चे जो आ रहे हैं वह होए सबी जो असाहे लोग है यहां पर निर्वा तिकी फर्मिंस्ट्र पोशिशन डाउन है उनके साथ में उनकी सेवास का काम हम मिलके करें यह हम मिलके अपजेक्ट है सरा यहां पर मुख्यतिती कोन होगा हमारे मुख्यतिती है सर मानिय चीफ मिनिस्टर एकनाजी सिंदे और उपनीं कमिंटी देवादर जी फट्मिंश ओमराप सिंटी उस्ताल बिल्डर से एक शेयर ब्रोकर है अनिल जी गगर्ड और हम सब मिलके प्रोग्लामों करेंगे बारत युकास परिशत की लेनास्त्रो इवन समस्त्त विश्व के योगों के अधर एज़े स्वामी विवे कनंद जी की एक सो साथ भी जन्म जैन्ती की आप सभी को हर्दिक शुपकामना है आज बारत युकास परिशत मुंबे परांत ने अपनी सभी 21 शाखाओं के सहयोग से स्वामी विवे कनंद के जन्म जैन्ती को एक अनुख्य डंग से मराने का निश्चे किया और हमें यहाँ पर सुन्दर सा एक उनकी जीवनी बंडाट्टी का मंचन करने जा रहे है मुल उद्देश्य भारत युकास परिशत का इस कारेकर्म की पीछे हैं कि मुंबई जैसे महानगर में जहां पर दान दाता तो बहुत है पर कर्म दाता बहुत कम है इसे करम दाताओं को ज्यादा से ज्यादा लाइमनाइक में लाना और भारत विकास परिशत का विकास और विस्तार हो क्योंकि समुरुद्ध और प्रभुद्ध लोग आज भी समा सेवा से थोड़े से बाहर है वारत विकास परिशत कर रहें और तरह भी समुरुद्ध लोगों को प्रभुद्ध लोगों को है संभनीत करने हो रहे हैं अंध दोगों ने सोशल की इसंपने जो अच्छे काम क्या है और उच्छी काम किया है अज इस इस कारिकरम में आप सबका सुवागत करता हूं और मुबई प्रांच जो है उसमें हमारे है एक्किस प्रांचिज है तो चर्च गेट से लेके पालगर तक है और इसमें आठ सो बहतर मेंबर्स जुड़े हुए हैं हम से और संसकार के कारिकरम करते हैं ऐसा हमारा यह भारत्विकास प्रिजिन में प्रांच है बहुत बहुत धन्य वहां से कर सकते हैं आप कौनसे एरिया में उस एरिया के जो रिलेटेड ब्रांच है नजदीक की उस ब्रांच के जो सेकेटरी उनसे जुड़िये जाके और उनसे फोर्म बरके आप उनके फीस बरके मेंबर बन सकते हैं